एक जंगल में एक हिरण रहती थी। वह बहुत ही सुंदर थी और जंगल में दौड़ती रहती थी। वह अपनी आजीविका के लिए जंगल में घास खाती थी। उसके पास कोई सच्चा दोस्त नहीं था और वह तन्हा रहती थी। एक दिन हिरण अपनी दौड़ के दौरान एक परी से मिली। परी बहुत ही सुंदर थी। वह हिरण को देखकर उसकी सुंदरता का विवरण करती रही। वह हिरण से कहती थी, तुम बहुत ही सुंदर हो, तुम्हारी दौड़ देखने में बहुत मजा आता है। हिरण परी की तारीफ सुनकर बहुत खुश हो गई। वह उसे धन्यवाद देने के लिए उसकी ओर आगे बढ़ी। परी ने उससे पूछा, तुम अकेले क्यों हो? क्या तुम्हारे पास कोई सच्चा दोस्त नहीं है? हिरण ने उत्तर दिया, नहीं, मेरे पास कोई सच्चा दोस्त नहीं है। मैं अकेले रहती हूँ और जंगल में घास खाने के अलावा कुछ नहीं करती हूँ। परी ने हिरण से कहा, मैं तुम्हारी सच्ची दोस्त हो सकती हूँ। हम दोनों एक दूसरे की मदद कर सकते हैं और साथ में बहुत सारा मजा कर सकते हैं। हिरण ने उसे आश्वस्त करते हुए कहा, धन्यवाद, मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं एक सच्चे दोस्त को पा सकती हूँ। वे दोनों अब एक दूसरे के साथ बहुत समय बिताते थे। परी जंगल में आती और हिरण से मिलती। हिरण और परी साथ साथ दौड़ते, गुफाओं में छुपते और जंगल के सुंदर नज़ारों का आनंद लेते थे। जंगल में एक बार बड़ी बारिश हुई। हिरण ने घर बनाने की कोशिश की, लेकिन उसे यह काम नहीं करना आता था। परी ने उसे मदद करने के लिए कहा। वह अपनी जादूगरी का इस्तेमाल करके एक छत बनाने में सफल हुई। उन्होंने बारिश का आनंद लेते हुए छत के नीचे बैठकर कुछ खाया। इसी दौरान एक राक्षसी जंगल में आई। वह उन्हें खा जाने की कोशिश कर रही थी। हिरण और परी को देखकर वह उनसे लड़ने का निर्णय लेती है। परी ने हिरण को उसके पास सुरक्षित रहने की सलाह दी। हिरण ने उसकी सलाह स्वीकार की और वह उसके पास हो गई। राक्षसी ने हिरण को देखा और उससे लड़ने की कोशिश की। हिरण ने बहुत दौड़ा और राक्षसी को पीछे छोड़ दिया। परी ने उससे पूछा, तुम क्यों उससे नहीं लड़े? हिरण ने उत्तर दिया, मैं लड़ना नहीं चाहती थी क्योंकि उससे मुझे ज्यादा बड़ा नुकसान हो सकता था। मुझे यह नहीं चाहिए कि मैं उससे लड़ते हुए जंगल से भाग जाऊं। परी ने उसे बताया, तुम्हारा निर्णय सही था, तुम्हें नुकसान हो सकता था, लेकिन तुमने मुझसे मदद मांगी थी और मैंने तुम्हें अपनी जादूगरी की मदद से उस राक्षसी से बचाया। हिरण ने परी को धन्यवाद दिया। वे अपने आप में खुश थे कि वे एक दूसरे की मदद कर सकते हैं और दोनों अच्छे और पक्के मित्र बन गए। दोनों जंगल में घूमते और खेलते थे।